टू एवरीवन आपको पता होगा कि compromise क्या होता है कि जब भी भी कोई आ, केस आ, केस में दो पार्टी होते हैं, एक प्लेंटिफ और डिफेंडेंट। अगर दोनों पार्टी ने कोर्ट के पास जब केस फाइल किया और केस के बाद उन्हें ऐसा लग रहा है कि बहुत लंबा टाइम ले रहा है केस, तो वो क्या करते हैं, अपने जो भी इशू होते हैं वो compromise कर लेते हैं। तो जब वो पार्टीज़ खुद compromise कर लेते हैं तो कोर्ट वहाँ पे compromise डिक्री पास करती है। तो एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है जो कि यूपी judiciary में एंड अनदर स्टेट में बहुत बार पूछा गया है कि क्या जो compromise डिक्री होता है उसे हम Res judicata बोलेंगे या नहीं, whether the compromise decree is considered as a res judicata और नॉट। क्योंकि आपको पता है कि जब compromise डिक्री कोर्ट पास कर देती है तो हम उसे अपील में चैलेंज नहीं कर सकते हैं और अपील में नहीं जा सकते हैं। अकॉर्डिंग टू section 96 अपील जो होती है वो बार करती है अगर पार्टीज के बीच में compromise डिक्री पास कर दी गई है, according to section 96 subsection 3 of IPC। और अगर आप ऑर्डर पढ़ेंगे, ऑर्डर 23 Rule 3A, इसमें भी ये बात बोली गई है कि bar for the instituting of fresh suit for which a compromise decree is pass. अगर कोई भी compromise डिक्री पास कर दिया गया है तो फ्रेश सूट आप इंस्टीट्यूट नहीं कर सकते हैं अगर जिस पे compromise डिक्री पास कर दिया गया है। बस कोर्ट के पास ये होता है कि जिस कोर्ट ने compromise डिक्री पास किया रहता है वो कोर्ट केवल चेक कर सकती है कि क्या उसमें कोई फर्दर उसमें कुछ चीज़ों को चेंज किया जा सकता है या नहीं। और इसके साथ साथ आपको बता दूँ कि कौन-कौन से प्रोविजंस आपको याद करने पड़ेंगे जो कि बार करती है compromise डिक्री के लिए। Section 96 subsection 3, no appeal shall lie against if the decree has been passed between the parties, between, between the parties और पार्टीज़ के बीच में क्या हुआ है, agreement of the parties. तो यहाँ पे compromise कर लिया है दोनों पार्टीज़ ने, तो section 96 subsection 3 के अकॉर्डिंग compromise डिक्री अगर पास कर दी गई है तो अपील कभी भी आप कोर्ट के सामने फाइल नहीं कर सकते हैं। और ऑर्डर 23 Rule 3A भी यही बात बोलती है कि आप compromise डिक्री पास के लिए आप फिर से अपील पे नहीं जा सकते हैं। तो आप ये दो ऑर्डर याद रखिएगा। और ऑर्डर 23 का rule 3 and 3A, 3A भी याद रखिएगा। ऑर्डर 23 Rule 3 एंड 3A, इन दोनों को जब आप एक साथ पढ़िएगा तो इसे यही कंक्लूजन ड्रॉन होता है, निकलता है कि no separate suit shall be passed and the maintainable if the compromise decree has been passed. तो compromise डिक्री अगर पास कर दी गई है तो कोई भी सेपरेट सूट भी आप फाइल नहीं कर सकते हैं और ना ही मेंटेन करेगी कोर्ट इस compromise डिक्री पास करने के बाद। और जैसा कि मैं अब क्वेश्चंस पे आती हूँ कि अगर क्वेश्चन ऐसा है कि compromise डिक्री को क्या हम Res judicata कंसीडर करेंगे या नहीं, क्योंकि आपको फर्दर पता चलेगा कि आप अपील पे तो नहीं जा सकते हैं, बट आपके पास ना रिट रिट पिटीशन फाइल करने का जो पर्सन होते हैं वो कोर्ट के पास रिट पिटीशन फाइल कर सकते हैं बिफोर दी हाई कोर्ट। तो क्यों compromise डिक्री को हम Res judicata कंसिडर नहीं करते हैं? क्योंकि जो compromise डिक्री होती है वो कोर्ट की डिसीजन नहीं होती, इसमें पार्टीज खुद अपने सेटलमेंट को क्या करते हैं, सेटल्ड करते हैं, एंड then court क्या करती है, उनकी जो भी वो सेटलमेंट करते हैं parties through the agreement, court उनकी सेटलमेंट पे डिक्री पास करती है। तो कोर्ट यहाँ पे कोई भी अपना डिसीजन नहीं देती है। जैसे कि क्या होता है, जब भी हम कोई कोई केस फाइल करते हैं तो वहाँ पे पार्टीज़ की, दोनों पार्टीज़ की सबमिशंस को कोर्ट सुनती है एंड then court accordingly अपना जुडिशियल एप्लीकेशन अप्लाई करते हुए उस पर डिसीजन देती है। बट compromise डिक्री में जो कोर्ट है वो अपना कोई भी डिसीजन नहीं देते हैं, इसीलिए इसे Res judicata कंसिडर नहीं किया जा, जाता है। इसके लिए एक सुप्रीम कोर्ट की लैंडमार्क जजमेंट है Subba Rao Subba Rao versus Jagannath Rao 1967 and Bai Ram, ये भी एक Bai Ram versus Union of India 1992, ये दो जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने यही हेल्ड किया था कि compromise decree is strictly speaking, अगर compromise डिक्री को हम अगर हम बोलें तो ये as a res judicata consider नहीं किया जाता है। And compromise decree is not a decision of the court, ये कोर्ट का डिसीजन नहीं होता है। It is acceptance by the court of something, ये कोर्ट के द्वारा एक एक्सेप्टेंस किया जाता है to which the parties had agreed. जैसे मैंने आपको बताया कि पार्टीज किसी चीज़ पे एग्री हो जाते हैं, उस पर कोर्ट केवल अपना एक्सेप्टेंस देती है। तो ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, it is acceptance by the part, it is acceptance by the court, it is the acceptance by the court of something to which the parties had agreed. ये कोर्ट के द्वारा केवल एक एक्सेप्टेंस होता है जिससे पार्टीज ऑलरेडी एग्रीड हो गए हैं। और compromise decree is merely sets the seal of the court on the agreement of the parties. बहुत अच्छा लाइन लगता है मुझे जब मैंने पढ़ा इस केस का कि compromise जो डिक्री होता है वो केवल पार्टीज़ की जो agreement होती है उस पर कोर्ट क्या करती है, अपना एक सील दे देती है जब उसको compromise डिक्री कोर्ट पास करती है। And compromise decree does not decide anything. और यहाँ पे compromise डिक्री में जो कोर्ट होती है कुछ भी डिसाइड नहीं करती है, nor can be said that the court has said something expressly and impliedly. इसमें कोर्ट कुछ भी एक्सप्रेस और इम्प्लाइडली कोर्ट कुछ भी नहीं बोलती है। Hence a compromise decree can not be operate as a res judicata. इसलिए compromise डिक्री को हम Res judicata नहीं बोलते हैं। और compromise डिक्री जो होता है इसमें कोर्ट जो होती है वो पार्टीज़ को ना ही सुनती है, केवल क्या करती है कोर्ट केवल डिसाइड कर देती है on the merits of the parties agreement. Parties की जो agreement होती है उनके मेरिट्स को सुन के कोर्ट उस पर केवल डिसाइड दे, कर देती है।
Such decree may create और estoppel but res judicata नहीं होता है। बट क्या करती है ये डिग्री, compromise डिग्री पार्टीज को स्टॉप कर देती है, स्टॉपल लगा देती है बिटवीन द पार्टीज कि वो फ्रेश सूट इंस्टीट्यूट फर्दर नहीं कर सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपको जान लेना कि compromise डिग्री को Res judicata इसलिए नहीं बोलते हैं क्योंकि कोर्ट का उसमें कोई भी डिसीजन नहीं होता है। कोर्ट क्या करती है, मेयरली एक्सेप्टेंस देती है उन सारी चीज़ों पे जिसपे पार्टीज ऑलरेडी एग्रीड हो जाते हैं। Compromise डिग्री में जो कोर्ट होती है केवल सील देती है on the agreements of the parties जिसपे पार्टी एग्रीज होते हैं। Compromise डिग्री में कोर्ट कुछ भी डिसाइड नहीं करती है, कोर्ट केवल मेरिट के बेसिस पे जो एग्रीमेंट्स होती है उस पर डिक्री पास कर देती है। इसलिए compromise डिग्री को Res judicata नहीं बोला जाता है। और compromise डिग्री क्या करती है, स्टॉपल क्रिएट करती है बिटवीन द पार्टीज, क्योंकि पार्टीज जो होते हैं वो फ्रेश सूट इंस्टीट्यूट नहीं करते हैं। तो आप जब ऑर्डर 23 Rule 3 3A पढ़िएगा तो इसे क्लियर हो जाएगा कि no separate suit maintainable by the court if if compromise decree has been passed. And order 96 और सॉरी सेक्शन 96 भी बार्ड करती है कि अगर compromise डिग्री पास कर दी गई है तो उस पर फ्रेश अपील आप आप कोर्ट के सामने अपील पे नहीं जा सकते हैं compromise डिग्री का। बट एक आपको पता होगा कि हमेशा अगर कहीं पे फ्रॉड हुआ है, अनड्यू इन्फ्लुएंस हुआ है, कोर्सन हुआ है, देन हम इस चीज़ को अगर प्रूव कर देते हैं कोर्ट के सामने तो कोर्ट क्या करती है, वहाँ पे इंटरटेन करती है एप्लीकेशन। बट इसके लिए पार्टीज़ के पास हाई कोर्ट में जाना पड़ता है, जिसके लिए आपके पास रिट पिटीशन आप फाइल कर सकते हैं under article twenty two hundred twenty six and two hundred twenty seven. तो आपके पास रिट पिटीशन फाइल करने का पावर होता है। आ, इसको सुप्रीम कोर्ट ने हेल्ड किया था latestjudgment में बोलूँगी, आप पढ़िएगा, अजीत पाल सिंह वर्सेस सिंह खालसा। अजीत, आ, ये नॉर्मली फादर का नेम क्या, मतलब अजीत पाल सिंह, अजीत पाल सिंह वर्सेस संजय, ये केस का नाम था। तो आप पूरा साइटेशंस मैं आपको कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगी, आप वहाँ से नोट डाउन कर लीजिएगा। अजीत पाल सिंह वर्सेस संजय, इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने यही हेल्ड किया था कि पार्टीज रिट पिटीशन फाइल कर सकती है under article 226 and 227 before the high court. और क्या सेटिस्फाइड कर देती है कि अगर वहाँ पे अनड्यू इन्फ्लुएंस हुआ है, कोर्सन हुआ है, देन कोर्ट वहाँ पे इंटरटेन करेगी। और एक और चीज़ आपको बोल दूँ कि एप्लीकेशन भी आप रिव्यू का एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं, आप आप अपील नहीं कर सकते हैं, बट आप रिव्यू पे जा सकते हैं अंडर सेक्शन 151। ये एक प्रॉपर रेमेडी कोर्ट यहाँ पे दे सकती है कि आप क्या कर सकते हैं, सेक्शन 151 में जाएंगे और कोर्ट ने यहाँ पे बताया, बहुत सारे केसेस हैं, तो इस केस में एक सुप्रीम कोर्ट ने एक और केस में बताया, श्री ईश्वर गोपाल वर्सेस भगवान दास शान। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये हेल्ड किया था कि एन एप्लीकेशन फॉर रिव्यू और an application under section 151 would be proper remedy for the getting the consent decree set aside. अगर आपके पास ये एक प्रॉपर रेमेडी होता है कि आप सेक्शन 151 में रिव्यू एप्लीकेशन को फाइल कर सकते हैं from the setting aside a consent decree. आप अपील पे नहीं जाते हैं, बट आप कंसेंट डिक्री को सेट असाइड करने के लिए आप रिव्यू एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं under section 151 of the C C P C. And आपके पास एक रिट पिटीशन का भी आपके पास एक आपके पास रेमडी होता है जो सेक्शन सॉरी जो आर्टिकल 226 एंड 227 में होता है बिफोर दी हाई कोर्ट। तो आपको आई होप क्लियर हो गया हो कि जो Res judicata होता है वो क्यों नहीं कंसिडर किया जाता है एज Res judicata क्यों नहीं कंसिडर किया जाता है compromise डिक्री को, क्योंकि वहाँ पे कोर्ट की कोई जुडिशियल डिसीजन नहीं होती है, ये चीज़ मैंने बता दिया। देन आपको मैंने बता दिया कि आप अपील पे नहीं जाएंगे क्योंकि section 96 and writ with order 23 rule 3 and 3A के अकॉर्डिंग ये बार करती है कि आप compromise डिक्री के बाद आप उसको अपील पे नहीं जा सकते हैं, बट आप उसको रिव्यू करवा सकते हैं section 151 and writ petition पे जा सकते हैं। बट आपको प्रूव करना होगा कि आपके साथ अनड्यू इन्फ्लुएंस हुआ है, कोर्सन हुआ है एंड फ्रॉड हुआ है। और एक और चीज़ आपको बता दूँ, मैं चाहती हूँ कि आपको कॉम्प्रिहेंसिव पता चल जाए कि अगर कोई माइनर है, अगर उस माइनर के केस है और उस माइनर और कोई अनसाउंडेड माइंड वाला पर्सन है, तो उस केस में अगर किसी ने कोर्ट के सामने लीव नहीं किया, क्योंकि जब भी भी compromise डिक्री अगर आप माइनर के केस में अगर आप compromise डिक्री कर रहे हैं ना, तो आपको कोर्ट के सामने लीव देना पड़ेगा। और कोर्ट वहाँ पे रिकॉर्ड करती है, देखती है कि क्या यहाँ पे compromise डिक्री जो इन पार्टीज़ ने compromise कर लिया, इसमें माइनर का यहाँ पे बेनिफिट हो रहा है या नहीं, तो कोर्ट यहाँ पे तभी उसमें compromise डिक्री पास करती है। वहाँ पे कोर्ट अपना जुडिशियल एप्लीकेशन अप्लाई करती है माइनर के केस में। तो order 32 rule 7, order 32 rule 7 के अकॉर्डिंग अगर कोई भी order, order 32 rule 7 sub rule 2, आप इसका पढ़िएगा, order 32 rule 7 sub rule 2 में ये बताया गया है कि without the leave of the court so recorded shall be voidable against all the parties other than the minor. अगर आपने कोर्ट के सामने लीव नहीं किया है एप्लीकेशन को, कोर्ट ने वहाँ पे अपना रिकॉर्ड नहीं दिया है, तो जो भी, जो भी compromise डिक्री होगा वो वॉइडेबल हो जाएगा against ऑल द पार्टीज़। तो ये आप माइनर का केस एक याद रखिएगा, order 32 rule 7 sub rule 2। और आपको एक और बात बता दूं कि अगर compromise डिक्री इन सारे नेचर का भी है तो वहाँ पे भी आप ध्यान में रखिएगा कि वहाँ पे अदर पार्टीज़ को भी अगर पार्टीज़ चैलेंज कर देती है, अगर compromise हो गया है, तो कोर्ट वहाँ पे भी आ, सुन सकती है और रीओपन कर सकती है अगर अपील पे आप जाते हैं। सेक्शन 91 में अगर पब्लिक न्यूसेंस का केस है, वहाँ पे अगर compromise डिक्री पास किया गया है। Section 92 public charity and trust का है तो, एंड ऑर्डर 1 रूल 8, ये तीन प्रोविज़न है जहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव सूट से रिलेटेड अगर मैटर है पब्लिक न्यूसेंस का section 91, public Public Charity and Trust section 92 and order 1 rule 8, ये याद रखिएगा। अलॉन्ग विथ माइनर का केस आप याद रखिएगा, order 32 rule 7 sub rule 2। अगर वहाँ पे कोर्ट के पास नहीं रखा गया और कोर्ट ने वहाँ पे रिकॉर्ड नहीं किया तो कोर्ट क्या करती है, वहाँ पे वॉइडेबल कर देती है against all the parties such compromise decree. And आपके पास क्या एक्स्ट्रा एप्लीके मतलब आपके पास क्या एक्स्ट्रा रेमेडी होता है अगर compromise डिक्री पास कर दिया गया है। आप ऑल दो अपील पे नहीं जा सकते हैं, बट आप रिव्यू एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं अंडर सेक्शन 151 एंड बाकी आपके पास रिट पिटीशन का राइट होता है आर्टिकल 226 एंड 227 एंड Res judicata का मैंने आपको बता दिया। तो ये सारे ऑर्डर, रूल एंड जो मैंने आर्टिकल बताया और जो केस लॉज मैंने बताया, आप उसे अच्छे से पढ़िएगा, आपको कॉम्प्रिहेंसिव वे में पता चल जाएगा कि compromise डिक्री क्या है, कहाँ तक किस किस सेक्शंस को आप इसके साथ साथ में पढ़ सकते हैं। अगर आपको कुछ भी इससे रिलेटेड पूछना हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं ट्राई करूँगी कि मैं उसको आंसर कर दूँ, और या तो फर्दर किसी और वीडियो में आपको उस टॉपिक से रिलेटेड समझाने का मैं ट्राई करूँगी। Thank you so much.